Hello guys, welcome to our channel BikeOpedia. मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट अमन। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो, फाइनली आज हमारे चैनल पे मेहमान है vida v1 Pro। ये एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है। जैसा कि जिन लोगों को नहीं पता और जिन लोगों को पता है, मैं फिर भी एक बार रिवाइंड कर देता हूँ। ये एक हीरो का, हीरो मोटोकॉर्प का एक नया इन्वेंशन है जिसका नाम है vida v1 Pro। इसके अलग अलग मॉडल्स हैं, अलग अलग वेरिएंट्स हैं। फिलहाल एज ऑफ now हमारे हमें मिल गया है vida v1 Pro। तो आज इसका डिटेल वॉक अराउंड हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। बात करेंगे इसके फीचर एंड स्पेसिफिकेशन के बारे में, क्वालिटी को डिस्कस करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं सबसे पहले टायर प्रोफाइल के बारे में। तो टायर प्रोफाइल जैसे कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ 90 बाई 90 सेक्शन का यहाँ पे टायर रखा गया है 12 इंचेस के एलॉय व्हील पे। एंड इसके बाद जो ब्रेकिंग है, तो ब्रेक्स यहाँ पे आपको सिंगल साइड पे डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिल जाएंगे फ्रंट साइड पे, क्योंकि रियर साइड पे यहाँ पे डिस्क ब्रेक नहीं है। तो यहाँ पे फ्रंट साइड पे आपको डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही साथ बाइबर की यहाँ पे ब्रेक प्रोफाइल आप देख सकते हैं। क्वालिटी का बहुत ध्यान रखा गया है। और जैसे कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ, यहाँ पे गाइस ट्यूबलेस टायर का यूज़ किया गया है। एंड दोनों ही साइड पे जो फोक्स लगे हुए हैं, जो सस्पेंशन लगे हुए हैं, उस साइड पे आप लोगों को दोनों ही साइड पे रिफ्लेक्टर्स देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि एक सेफ्टी को इन्हेंस करता है। बात कर लेते हैं थोड़ा इसकी फ्रंट साइड पे बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो बिल्ड क्वालिटी जैसे कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ, ये वैसे दिखने में मेटल जैसा लग रहा है, बट ये फाइबर है। उसी से पता चलता है कि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छे लेवल पे यहाँ यहाँ पे इसको डिज़ाइन किया गया है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल मेटल जैसा लग रहा है, मजबूती इतनी मतलब अच्छी दे रखी है। एंड इसके बाद जो सस्पेंशन है वो यहाँ पे ड्यूअल साइड पे आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने के लिए मिल जाएंगे। थोड़ा सा ऊपर चलते हैं तो यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ जैसे कि जो हेडलाइट्स है, डिज़ाइन वाइज काफ़ी यूनिक डिज़ाइन लग रहा है। एंड इसके साथ बताना चाहूँगा गाइस, प्रोजेक्टर हेडलैम्प का यहाँ पे यूज़ किया गया है दोनों साइड पे। एंड ये आप देख पा रहे हैं। एंड इसके अलावा भी यहाँ पे भी इसकी लाइट्स है, तो इसकी high beam low beam set करने पे आती है वो। एंड ये जो डिज़ाइन आप देख पा रहे हैं, ये कम्प्लीटली डीआरएल सेटअप दे दिया गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा लुकिंग वाइज आप देख पा रहे हैं काफ़ी अट्रैक्टिव है। एंड काफ़ी यूनिक भी है, क्योंकि ये अभी तक मैंने किसी गाड़ी में अलग लाइक कहीं पे भी सेटअप ये देखा नहीं है, तो मुझे थोड़ा अच्छा भी लग रहा है देखने में। एंड जो ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है, वैसे बताना चाहूँगा पूरी गाड़ी फाइबर बॉडी में है, बट जो क्वालिटी यहाँ पे यूज़ की गई है, इसको मैं आपको कहना चाहूँगा कि इसको पर्सनली फील करना पड़ेगा। तो जैसे आप फील करने आएंगे यहाँ पे, इसको टच करके भी आप मतलब काफ़ी कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा कि यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये फाइबर में है या मेटल में है। तो ये एक पॉइंट है। यहाँ पे एक छोटा सा हीरो का एक वीडा का यहाँ पे बैच दे दिया गया है। इसके अलावा कोई एडिशनल ग्राफिक्स यूज़ नहीं किए गए हैं। अगर थोड़ा सा मैं ऊपर और आता हूँ तो यहाँ पे आप लोग आपको ओनली एक विंड विंडशील्ड देखने के लिए मिल जाएगी, जो भी ज़्यादा बड़ी नहीं है। मतलब जितना आप सोच रहे होंगे कि इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को लाइक जिस तरह का विंड ब्लास्ट होगा तो वो एक अलग चीज़ हो जाएगी, बट यहाँ पे जो है इस तरह का एक फ्रंट में एक दे दिया गया है। एंड इसी के साथ यहीं पे आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर से कनेक्ट करते हुए हुए ही यहाँ पे आप लोगों को जो है टर्न इंडिकेटर्स दे दिए गए हैं। टर्न इंडिकेटर्स मैं एक बार चला के दिखाना चाहूँगा, तो ये कुछ इस तरह के होंगे। एलईडी सेटअप है पूरा एंड फ्लेक्सिबल भी है, तो ऐसा नहीं है कि टच करते ही टूट जाएंगे, ऐसा भी कोई सीन नहीं है।
और एक जो फीचर मैंने यहाँ पे नोट किया है तो वो है यहाँ पे पार्किंग फीचर। यहाँ पे पार्किंग फीचर भी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाता है। तो ये कुछ ओवरऑल लुक आता है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हम्म, तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मैं आप लोगों को यहाँ से दिखा देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले थोड़ा सा ऊपर से चलते हैं। तो यहाँ पे करंटली क्या टेम्परेचर चल रहा है वो यहाँ पर आ, आप देख सकते हैं। टाइम क्या है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को डेट क्या है, क्या डे है, ओडोमीटर रनिंग क्या है, किल स्विच ऑन है या नहीं है, तो वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। एंड इसके बाद यहाँ से पावर ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं। एंड इसके बाद यहाँ की साइड पे अगर आप चलते हैं थोड़ा राइट हैंड साइड पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी मोटर ऑफ है। मोटर कंडीशन को ऑन कैसे करना है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। मोड कौन सा है, अभी आप कौन सा मोड यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आप इसको स्विच भी कर सकते हैं, बट वो आप जब तक मोटर ऑन नहीं करेंगे, जब तक व्हीकल जो है आपका रनिंग कंडीशन में नहीं आएगा, तब तक वो आप नहीं चेक कर सकते हैं और ना ही चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जैसे कि इस व्हीकल के अंदर दो बैटरियाँ इंस्टॉल की गई है, दोनों बैटरी रिमूवल है, तो आप यहाँ पे रिमूवेबल बैटरीज हैं। तो उसके बाद यहाँ पे कौन सी बैटरी कितनी परसेंट चार्ज है ना, तो वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसा कि एक बैटरी है जो 97% चार्ज है और दूसरी बैटरी 96% चार्ज है, तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद जो मोड्स हैं वो मैं एक बार इसको चेंज करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये जो मोटर कंडीशन है, सबसे पहले किल स्विच को ऑफ करना है। आप देख सकते हैं यहाँ से किल स्विच का सिस्टम हट गया है। अब ये मैंने मोटर ऑन कर ली है। इसके बाद जो ये मोड्स हैं वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। वो एक सिंपल स्विच है, यहाँ पे इस तरह से आप मोड चेंज कर सकते हैं, eco, ride, sports and custom. तो ये चारों मोड्स हैं यहाँ पे। एंड इसके बाद थोड़ा सा मैं और आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे क्या रेंज आपको मिल रही है अभी एज ऑफ now, जो बैटरी कंडीशन है उसके हिसाब से अभी आपको क्या रेंज मिल रही है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। टोटल स्पीडोमीटर यहाँ पे दिखाएगा आपकी कितनी स्पीड आप चला रहे हैं अभी। एंड इसके बाद थोड़ा सा इसको और चलाते हैं अपन, तो यहाँ पे ट्रिप ए, ट्रिप ए में कितने किलोमीटर अभी चल चुकी है एंड उसके बाद कितना टाइम ड्यूरेशन में इतनी गाड़ी चली है वो यहाँ पे आप देख पाते हैं। एवरेज स्पीड आपने क्या मेंटेन की है, ओडोमीटर जो टोटल रनिंग है। इसके बाद ट्रिप बी में भी सेम फंक्शंस है। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को नेविगेशन दे दी गई है, तो नेविगेशन में आप इसको आप अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट करके, ऐप के थ्रू कनेक्ट करके तो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं हम आगे की तरफ। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे अपन देख लेते हैं क्या क्या फीचर्स दे दिए गए हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ ध्यान यहाँ पे देना चाहूँगा, एक मोड बटन यहाँ पे दे दिया गया है जिसकी जिसकी हेल्प से आप इसके मोड चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को किल स्विच दे दिया गया है। जब आपका आपके कुछ लाइक जल्दी जल्दीबाजी में भी जब अपन उतर के चले जाते हैं तब क्या करते हैं, मोटर लॉक करने के लिए कोई फंक्शन आपको नहीं यूज़ करना है, ओनली एक किल स्विच ऑन ऑफ करना है। इसकी इससे क्या होगा, आपकी मोटर जो है वो चालू और बंद हो सकती है। एंड इसके बाद यहाँ पे एक एसओएस फीचर दे दिया गया है, इसको मैं ऑन कर लेता हूँ एक बार, बट मैं इसको अभी प्रेस नहीं करूँगा क्योंकि जो नंबर्स आपने अपनी ऐप के थ्रू सेट किए हुए हैं उन नंबर्स पे इसकी एक करंट इन्फॉर्मेशन विद लोकेशन आपके पास पहुंच जाएगी जैसे ही in case of any emergency. तो फिलहाल इसको बंद कर देते हैं, इसका कोई यूज़ नहीं है अभी। इसके बाद यहाँ पे reset button and parking button यहाँ पे दे दिया गया है। इसके इसको आप चलती गाड़ी पे भी आपकी गाड़ी जब आप क्रूज़ कंट्रोल पे लेके जाएंगे तब आप इसको जो स्पीड होगी वो दो दो किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बढ़ा भी सकते हैं। एंड इसके बाद जब उसको घटानी हो क्रूज़ कंट्रोल, चालू क्रूज़ कंट्रोल में भी आप इसको मैनेज कर सकते हैं और इसको दो किलोमीटर से घटा भी सकते हैं। प्लस पावर बटन यहाँ पे दे दिया गया है पावर को पूरा कंट्रोल करने के लिए, एंड उसके बाद क्रूज़ कंट्रोल के लिए बटन यहाँ पे दे दिया गया है। बात करते हैं इसकी लेफ्ट हैंड साइड की बात पे, तो लेफ्ट हैंड साइड पे क्या होता है, कई बार ऐसा होता है हम लोग जब हाथ में ग्लव्स होते हैं तब मीटर को अच्छे से जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसको क्या है टच नहीं कर पाते। जैसे कि ये टच फीचर वाला वाला है तो यहाँ पे टच नहीं कर पाते हैं जब भी हमने कोई ग्लव्स वगैरह पहने होते हैं। बट यहाँ पे आप लोगों को मैनुअल ट्रांसमिशन यहाँ पे दे दिया गया है, तो मैनुअल बटन आपको यहाँ पे है, तो यहाँ पे आप इजीली इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने बटन प्रेस किया तो ये चेंज हो रहा है सब, तो उसके हिसाब से भी आप इसको मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद high beam low beam plus pass button को सेट करने के लिए यहाँ पे एक ही बटन में सारी चीज़ें दे दी गई है। अब जैसे कि आप सामने की तरफ देखेंगे तो ये मैं पास कर रहा हूँ तो सामने दिख रहा है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पे पार्किंग बटन दे दिया गया है। पार्किंग बटन जैसे कि आप चलाएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को मीटर पे देखने के लिए मिल जाएगा। दोनों ही साइड पे कुछ इंडिकेशंस और है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैंने साइड स्टैंड लगाया तो साइड स्टैंड के लिए आप देख पा रहे हैं यहाँ की तरफ आपको जो है एक सेंसर काम करने लग गया है। प्लस जब व्हीकल आपका हाई बीम या लो बीम कंडीशन में होगा तब आप इसको यहाँ पे चेक कर सकते हैं, इस जगह पर यहाँ पे आप इसको high beam low beam check कर सकते हैं, ये देखिए। इसके बाद जब कभी भी आपको जैसे हाई बीम पे ही गाड़ी रखनी है तब आप इसको यहाँ पे इस तरह से सेट कर सकते हैं। इसको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, यहाँ पे इसको प्रेस बार बार प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे इस जगह पे। तो यहाँ क्या है आपको ऐसे प्रेस करना होगा, लेकिन जब आपको हाई बीम पे लेके जाना है तो इसको इस तरह से ऑन करना होगा। तो ये high beam low beam plus pass का आ, काम करेगा। ये पूरा मैनुअल हो गया है। एंड इसके बाद ये पार्किंग बटन हो गया, ये टर्न इंडिकेटर्स हैं, एंड इसके बाद ये हॉर्न है। तो हॉर्न मैं आपको बजा के बता देता हूँ, तो ये कुछ हॉर्न होगा। बात करते हैं इसके लेग रूम के बारे में। तो लेग रूम के लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा ऊपर की तरफ से देखेंगे। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के जस्ट नीचे यहाँ पे हम देख पा रहे हैं एक वीडा की बैजिंग दे दी गई है। ये रबर प्रिंट है, ये हटेगा भी नहीं। एंड इसके बाद थोड़ा सा इसके जस्ट नीचे आते हैं तो यहाँ की साइड आप लोगों को एक छोटा सा चार्जिंग पोर्ट दे दिया गया है, यूएसबी चार्जिंग पोर्ट है यहाँ पे। एंड इसके बाद थोड़ा सा और नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ चीज़ें देखने के लिए मिल जाएगी, दो तीन चीज़ें हैं तो वो मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को एक पावर चार्जिंग के लिए एक सॉकेट दे दिया गया है, ये एक यूनिवर्सल रहेगा। तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ एक बार। तो ये कुछ इस तरह से होगा, ये यूनिवर्सल चार्जिंग पोर्ट है। तो इस तरह के चार्जर्स आप लोगों को कहीं पे भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये पावर चार्जिंग में रहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आती, आप जल्दी से जल्दी इसको चार्ज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को इसको ऑन एंड ऑफ करने के ऑप्शंस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। व्हीकल को ऑन करने का कैसा रहता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो जैसे अगर आप इसको एक बार प्रेस करते हैं इस तरह से एक सेकंड के लिए तो इसका हैंडल लॉक जो है ऑन होता है। एंड उसके बाद जब आप इसको दो सेकंड के लिए प्रेस करते हैं, दो से तीन सेकंड के लिए, तब इस तरह से इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसका चालू हो जाता है एंड जो आपकी व्हीकल है वो रनिंग पोजीशन में आ जाती है।
थोड़ा सा इसके नीचे की तरफ अगर अपन और आते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को एक हैंडल बार मिल जाता है, मतलब, अ, इसको यहाँ पे आप हैंग कर सकते हैं कुछ भी, कोई भी चीज़ हो, कोई पॉलीथीन हो या कोई बैग वगैरह हो, आप कोई स्टूडेंट हैं या फिर आप कोई भी ऐसी चीज़ यहाँ पे आप हैंग कर सकते हैं। इसका मैक्सिमम वेट भी यहाँ पे लिखा हुआ है, तीन के जीज तक का ये, अ, वेट जो है हैंडल कर सकता है। बट ठीक है, जिस तरह की बिल्ड क्वालिटी मुझे लग रही है थोड़ा सा ज़्यादा भी ले ही लेगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जैसे कि मेरी हाइट है फाइव एट फाइव नाइन अप्रॉक्सीमेट, तो मेरे जैसी हाइट के लिए कितना रहेगा और आप लोगों की हाइट क्या है तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो ये कुछ रहने वाला है मेरा सिटिंग पोस्चर एंड परफेक्ट लग रहा है वैसे तो, क्योंकि मैंने टेस्ट राइड भी ली थी तो वहाँ पे भी मुझे कोई दिक्कत नहीं आई। एंड जो, जो हैंडलिंग है इसकी, जो सिटिंग पोस्चर है, जो ये वाला पार्ट जो अपन देखते हैं, इसकी वजह से वैसे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा मैंने अप्रॉक्सीमेट इसकी आठ से दस, आठ से नौ किलोमीटर तक की, दस किलोमीटर राउंड फिगर मैं कह सकता हूँ, तो आठ से दस किलोमीटर तक की मैंने इसकी टेस्ट राइड अभी ली है आज। एंड, uh, जो राइडिंग एक्सपीरियंस है वो, वो भी मैं आप लोगों से जल्दी शेयर करूँगा। तो ये जो है मेरा एक्सपीरियंस फैबुलस रहा। इनफैक्ट जो मैंने फीडबैक दिया वो भी उसमें मैं कुछ लिख ही नहीं पाया इनफैक्ट, क्योंकि मुझे माइनस पॉइंट जो ड्रॉबैक जिसे कहते हैं वो थोड़े नहीं लगे मुझे। एंड, uh, उसके हिसाब से चला के देखा मैंने, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। तो जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो फाइव एट फाइव नाइन जैसे कि मेरी हाइट है, तो मेरे भी अभी ये कहीं पे भी टच नहीं हो रहा, आप देख सकते हैं अच्छे से मेरा हाथ निकल के जा सकता है। ये देखिए इतनी गैपिंग है इसमें, तो मतलब टच मुझे नहीं हो रहा है ये, और आराम से मैं इसको जो है हैंडल कर सकता हूँ। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा जो जैसे कि मैंने इसको गड्ढों में भी ली थी, काफ़ी धचके भी आए, ब्रेकर्स भी आए, तो उस सिचुएशन में भी जो मैंने फील करने की कोशिश करी, इनफैक्ट मैं आगे से ही कोशिश कर रहा था कि शायद मुझे यहाँ पे जर्क्स मिले, क्योंकि जर्क्स मिलेंगे तो मैं शायद कुछ निकाल सकूँगा। तो guys to be very frank and honest, मुझे वो जर्क्स भी नहीं मिल, मिल पा रहे थे, क्योंकि मैंने गड्ढों में, अच्छे अच्छे गड्ढों में गाड़ी कुदाई है। एंड उसके बाद जो ब्रेकर्स थे उसमें भी मैंने काफ़ी प्रैक्टिकली मैंने गाड़ी, गा, गाड़ी को काफ़ी रफली भी चला के देखा, बट जो जर्क्स थे ना वो मुझे नहीं मिले। तो उसके लिए मैं इसको प्लस पॉइंट देना चाहूँगा एक। तो फिलहाल अब इसको खड़ी करते हैं और बता, बात करते हैं इसके आगे के बारे में। तो अब देख लेते हैं इसकी चाबी, चाबी कैसी है। तो ये कुछ इस तरह की इसकी की है, तो ये मैं बता देता हूँ। इसमें एक्चुअली ज़्यादा फंक्शंस नहीं है, यहाँ पे तीन ही फंक्शन दिए हुए हैं। एंड इसके बाद इसके अंदर एक जादू है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पे हाई बीम लो बीम के लिए चेक करने के लिए गाड़ी है। एंड उसके बाद एक गाड़ी का एक अलार्म होता है, अलार्म सिस्टम होता है, तो वो यहाँ पे दे दिया गया है। फिलहाल एज ऑफ now अभी इस गाड़ी में नहीं है क्योंकि ये गाड़ी शोरूम के अंदर है। एंड इसके बाद यहाँ पे आपको बूट स्पेस ओपन कर सकते हो आप, यानी कि सीट यहाँ से भी ओपन हो सकती है। अब तो अब यहाँ से मैं इसका बूट ओपन कर लेता हूँ। तो एक बार ये बटन दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है।
तो ये कुछ आवाज़ आई है फ़िलहाल। तो ये कुछ इस तरह से खुलेगा, डबल सीट है। तो ये यहाँ पे कुछ चीज़ें मुझे देखने के लिए मिल रही है। फिलहाल मैं चाबी को सबसे पहले अपनी जेब में रख लेता हूँ एंड इसके बाद यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं, तो ये कुछ बेल्ट है, यहाँ पे चार्जर रखने के लिए जगह दे दी गई है। इसमें एक्चुअली दो स्पेसेस हैं, तो ये दोनों को मैं आपको बताता हूँ कैसे है क्या है। तो एक स्पेस यहाँ पर है, यहाँ पे आप चार्जर भी रख सकते हैं। अगर आपके पास घर के लिए जो चार्जर है वो यहाँ पे रख के जाना चाहते हैं आप, तो यहाँ पे रख के उसको इस तरह से बेल्ट से आप बांध के आप कहीं पे भी जा सकते हैं, जिसकी वजह से जो चार्जर है ना वो हिलेगा डुलेगा नहीं। इसको रख देते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये क्या बॉक्स है, इसको मैं ओपन करके दिखाता हूँ आपको। तो ये भी अब मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें जादू क्या है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडा की बैजिंग ओनली और कोई चाबी यहाँ पे दे नहीं रखी है। फिर भी मैं इसको यहाँ से ये जो बटन है इसको, ये देखिए ये जो बटन है इसको प्रेस कर देते हैं। प्रेस करके इसको थोड़ा सा खींचते हैं तो इसके अंदर से एक चाबी निकल के आ जाती है। तो ये जो चाबी है ये यहाँ पे बैटरी कंपार्टमेंट है, उसको ओपन करने के लिए है। तो ये इसको जो है हम ओपन कर लेते हैं, कुछ इस तरह से ये ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे छुपी है बैटरियाँ। तो बैटरियों का भी क्या सीन है एक बार मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। बैटरी का सिंपल फंडा है, कोई यहाँ पे कोई वायर आप नहीं देख पाओगे, कोई वायर नहीं है, सिंपल है। इसको इजीली आप यूँ निकालोगे। तकरीबन इसका वेट बताना चाहूँगा गाइस 10 से 12 किलो की इसकी बैटरी है। और बैटरी की पैकेजिंग, पैकेजिंग के बारे में बात करना चाहूँ तो पैकेजिंग काफ़ी मतलब बहुत ही अच्छा मटेरियल यहाँ पे यूज़ किया गया है पैकेजिंग के लिए, एंड जो इजीली आप जो है लेके जा सकते हैं। अब मैं आपको दोनों बैटरीज दिखाता हूँ। ऐसा नहीं है कि एक ही बैटरी है, तो यहाँ पे दोनों बैटरीज है। अब इसको लेके हम जा सकते हैं। अगर मेरा घर लाइक तीसरे चौथे फ्लोर पे है, कहीं मैं अपार्टमेंट में रहता हूँ, तो मैं इजीली जो है इसको ले जाकर चार्ज कर सकता हूँ। और ऐसा नहीं है ये यहीं से चार्ज होगा, ऐसा भी नहीं है, आप इसको डायरेक्टली जो है स्कूटर को भी चार्ज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये कुछ फंक्शंस आप देख पा रहे हैं, ये जो कुछ यहाँ पे मैकेनिज्म लगाया हुआ है, ये सिंपल सा फंडा है, ये वायर कनेक्टिविटी को ख़त्म करता है। अब जैसे कि मैं इसको वापस से बैटरी को लगाता हूँ तो बैटरी के अंदर आप यहाँ पे देखेंगे, इस साइड पे, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये मैकेनिज्म को कनेक्ट करता है। अब इसको मैं रख के दिखाऊंगा आपको, सिंपल है, यहाँ पे हमने लिया, ओके, सो ये डायरेक्टली उसमें जाके कनेक्ट हो चुकी है। आप देख पा रहे हैं कोई वायर कनेक्टिविटी यहाँ पे यूज़ नहीं की गई है। इसके बाद मैं दूसरी बैटरी भी इसमें लगा देता हूँ और यहाँ पे एक बैटरी से भी इस व्हीकल को चलाया जा सकता है।
ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि अगर इमरजेंसी है, कहीं पे छोटे मोटे काम के लिए जाना है तो आप इजीली एक बैटरी चार्ज हो रही है तो दूसरी बैटरी से काम चला सकते हैं। तो ये कुछ बैटरी का है। इसके अलावा अगर आप कहीं पार्किंग में गाड़ी को चार्ज कर रहे हैं तो यहाँ पे एक सॉकेट यहाँ पे भी दे दिया गया है, बिना बैटरी को हिलाए डुलाए, बिना कुछ मतलब एडिशनली मूवमेंट किए हुए यहाँ पे आप डायरेक्टली अपना चार्जिंग चार्जिंग सॉकेट लगाकर आप जा सकते हैं, सीट को बंद कर सकते हैं। ये भी कैसे होगा वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पर जो एडिशनल स्पेस है दूसरे नंबर पे, तो इसको भी मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये कुछ मेरा ये इतना बड़ा सारा हेलमेट है जो मैं यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो ये हेलमेट है, इसको रख के देखता हूँ, क्योंकि अभी तक के जो भी मैंने देखे हैं ना गाड़ियों में जो जितना भी स्पेस देखा है ना, अक्सर ये हेलमेट मुझे कहीं पे भी फिट नहीं हुआ है। तो अभी मैं इसी हेलमेट को फिट करने की कोशिश करता हूँ, आ जाता है तो ठीक है, नहीं आता तो जो है आपके सामने होगा। This is the first time मैं कहूँगा कि ये पहली बार ऐसा हुआ है कि मेरा हेलमेट किसी गाड़ी की डिग्गी के अंदर आ चुका है। तो इसको मैं कहूँगा कि ठीक है, बहुत बढ़िया लगा मेरे को, क्योंकि इस तरह के हेलमेट कैरी करने वालों के साथ ना एक बड़ी परेशानी होती है कि वो हेलमेट को हाथ में रखने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं होता कि कहाँ रखेंगे। इनफैक्ट मैं आपको कोई, आप खुद भी अगर आपके पास कोई बड़ा हेलमेट हो, आप प्लीज़ उसको किसी अंडर सीट स्टोरेज में कहीं पे ट्राई करना रखने की, बट वो स्पेस नहीं हो पाता है। बट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि पूरा कम्प्लीटली हो चुका है सेट। अब मैं इसको बंद करके भी देख लेता हूँ एक बार। तो ये कुछ इस तरह से बंद होती है। तो अब जो है इसको हम इस तरह से यहाँ से इस जगह से आपको पुश करना होता है, ठीक है। तो ये हो गया है। तो यहाँ पे आप हेलमेट इजीली रख सकते हैं। अगर एक बड़ा हेलमेट रखना चाहें तो बड़ा हेलमेट रख सकते हैं, या फिर आपके पास दो छोटे हेलमेट हैं, या फिर एक बड़ा और मतलब एक नॉर्मल और एक छोटा हेलमेट है, वो रख सकते हैं। साथ ही साथ आपके पास एक और स्पेस रहता है जो कि बैटरी कंपार्टमेंट के जस्ट ऊपर है, वहाँ पे आप अपने छोटे मोटे आइटम्स को कैरी कर सकते हैं, ईजीली उसको सेफली रख सकते हैं। तो बात कर लेते हैं अब इसके साइड पोर्शन के बारे में। तो साइड पोर्शन में जैसे कि आज आप यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इस साइड पे कोई ग्राफिक्स आप लोगों को देखने के लिए नहीं मिलेंगे, बिल्कुल सिंपल एंड प्लेन रखा है इस पार्ट को। और देखा जाए वैसे मैं आप लोगों को क्वालिटी वाइज बता देता हूँ, ये सारा पार्ट जो आप देख पा रहे हैं ना मेटल में दिख ज़रूर रहा होगा, बट ये है फाइबर। एक बार को तो मैं भी कंफ्यूज हुआ था, बट ये सारा फाइबर है। और हाँ, जो क्वालिटी वाइज जो मेरे को लुकिंग वाइज और क्वालिटी वाइज जो मैं कहना चाहूँगा ना, तो वो मतलब एक्सपीरियंस बिल्कुल नेक्स्ट लेवल है, क्योंकि जो प्रेजेंटेशन है ना इस स्कूटर की, तो वो बिल्कुल मेटल का लगेगा आपको। एंड अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक साइड स्टैंड और एक यहाँ पे मेन स्टैंड, दोनों तरह के स्टैंड्स दे दिए गए हैं। यहाँ पे स्टैंड के अंदर यहाँ पे सेंसर भी लगा हुआ आप लोगों को दिखेगा।
क्वालिटी वाइज जो ये चीज़ें हैं, जैसे कि ये फुटरेस्ट है पिलियन के लिए, तो ये जो क्लिक साउंड आ रहा है ना, यही बता रहा है कि इसकी क्वालिटी कैसी होगी। इसके बाद एक चीज़ जो है यहाँ पे आ, शायद वो आपको एक्सेसरीज़ में, वैसे ही एक्सेसरीज़ का ही पार्ट है, तो ये जो लेडीज़ फुटरेस्ट आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये पार्ट ऑफ एक्सेसरीज़ है, ये आपको एडिशनली परचेस करना पड़ेगा। इसका प्राइस जो भी है वो मार्केट में जल्दी आ जाएगा। फिलहाल V1 Pro की यहाँ पे बैजिंग दे दी गई है, आप देख पा रहे हैं यहाँ से। एंड इसके बाद आप चलते हैं पीछे की तरफ, तो यहाँ से मैं पीछे का आपको एक ओवरऑल लुक दे देता हूँ। तो ये रहेगा अपना वीडा, और यहाँ पे जैसे कि आप आप देख पा रहे हो वीडा की यहाँ पे बैजिंग दे दी गई है। पीछे का जो पूरा सेटअप है ना, वो कंप्लीट सेटअप आप लोगों को एलईडी में देखने के लिए मिल जाएगा। पूरे एलईडी लाइट्स हैं, प्लस डीआरएल्स भी यहाँ पे दे दी गई है, एंड साथ ही साथ वीडा की बैजिंग अगेन यहाँ पे भी है। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को एक छोटा सा रिफ्लेक्टर और रिफ्लेक्टर के जस्ट ऊपर एक नंबर प्लेट के लिए फॉक्स लाइट, यहाँ पे आप नंबर प्लेट देख पा रहे हैं। एंड इसके बाद दोनों ही साइड पे आपको आप लोगों को टर्न इंडिकेटर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। और ये भी रिफ्ले ये भी जो है फ्लेक्सिबल है, तो ऐसा नहीं है टच करते ही टूट जाएंगे। एंड एलईडी इंडिकेटर्स है, तो पावर कंजप्शन थोड़ा कम होगा। एंड इसके बाद प्लस क्वालिटी भी अच्छी आ जाती है। बात करें इसके पीछे की साइड सस्पेंशन की, तो यहाँ पे मोनोशॉक सस्पेंशन का यूज़ किया गया है और सस्पेंशन को भी एक आ, जो आप देख पा रहे हैं इस तरह का मफलर यहाँ पे लगाकर इसको सेव कर दिया गया है। बात कर लेते हैं मोटर के बारे में। तो दोस्तों मोटर के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पे स्विंग आर्म मोटर का यूज़ किया गया है। जैसे कि आपने BLDC hub motor देखी होगी, BLDC mid rise motor देखी होगी, बट ये स्विंग आर्म मोटर है। स्विंग आर्म मोटर का क्या सीन होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये मोटर क्या होती है, बिना बेल्ट के चलती है एंड ये मोटर जो है डायरेक्टली व्हील को कनेक्ट करती है, बट वो किस तरह से कनेक्ट करती है, वो डायरेक्ट मैकेनिज्म के थ्रू कनेक्ट करती है। किसी भी तरह का कोई इसमें बेल्ट सिस्टम नहीं होता, किसी भी तरह का कोई लाइक बोल्ट सिस्टम नहीं होता, ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये डायरेक्टली व्हील को कनेक्ट कर सकती है, तो इसे कहते हैं स्विंग आर्म मोटर। दूसरी होती है मोटर जो कि डायरेक्ट आपके व्हील के अंदर ही कनेक्टेड होती है, जो एलोई व्हील होता है बैक साइड का, तो रियर रियर जो एलोई व्हील होता है उसी के अंदर सेटल्ड सेटल्ड होती है, तो उसे कहते हैं BLDC hub motor. And जो मिड राइज मोटर है, जो एक बेल्ट सिस्टम होता है, बेल्ट सिस्टम के थ्रू जो मोटर होती है, जो बिल्कुल मिड मिड ऑफ चेचिस में सेट होती है, तो वो होती है मिड राइज मोटर। तो फिलहाल इसके अंदर जो है स्विंग आर्म मोटर यूज़ की गई है, जिसकी वारंटी और गारंटी के बारे में बता देता हूँ। पाँच पचास हज़ार किलोमीटर की इसकी वारंटी रखी गई है एंड जो कि टाइम ड्यूरेशन रहेगा वो पाँच साल रहेगा, तो विच एवर कम फर्स्ट, तो ये इसकी ये इसकी वारंटी रहने वाली है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके रियर टायर प्रोफाइल के बारे में। तो यहाँ पे 100 बाई 80 सेक्शन का यहाँ पे टायर रखा गया है। साथ ही साथ जो एलोई व्हील साइज़ है वो यहाँ पे जो है 12 इंचेस का रखा गया है। और बताना चाहूँगा दोस्तों मोटर के बारे में, तो यहाँ पे 6 किलोवाट की यहाँ पे मोटर रखी गई है। और जैसे कि मैं यहाँ पे जो बैटरी का जो बैटरी का देख पा रहा हूँ सिस्टम, बैटरी यहाँ पे आप लोगों को 3.94 किलोवाट की मिल जाएगी, यानी कि इसको राउंड फिगर में भी अगर कैलकुलेट करें तो ये 4 किलोवाट की निकलती है। That means आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो कंजप्शन रहेगा, जो चार्जिंग कंजप्शन रहेगा वो 4 किलोवाट का यहाँ पे होने वाला है। 2 किलोवाट की एक बैटरी का कैलकुलेशन ये आ रहा है, तो इसके हिसाब से आप लोगों को 4 किलोवाट का टोटल कंजप्शन लगता है। अगर Jaipur की इलेक्ट्रिसिटी के बारे में मैं अगर डोमेस्टिक रेट्स की बात करूँ तो यहाँ पे 7 से 8 रुपये चल रहा है, तो उसके हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा तीस से बत्तीस रुपये में आपकी ये बैटरी फुली चार्ज हो जाएगी। बात करें इसकी आईडीसी रेंज के बारे में तो दोस्तों वो मुझे पता पड़ी है 165 किलोमीटर किलोमीटर्स टोटल चार्ज की। एंड जो ट्रू रेंज है वो अभी आनी बाकी है, तो वो मैं डायरेक्ट कस्टमर से डिस्कस करके ही आपको बता पाऊँगा। और अगर बात करूँ मैं इसकी मैक्स स्पीड की तो गाइस मैक्स स्पीड यहाँ पे आप लोगों को 80 किलोमीटर पर आवर की देखने के लिए मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारा आज का ये वीडियो और ये vida v1 Pro ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय बताएं, साथ ही साथ दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। बिल्कुल फ्री है दोस्तों, प्लीज़ कर दिया करो यार।